Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai Designs। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग अस्तर वाले blouse की कटिंग करेंगे, प्लस इसी में हम लोग बेल्ट भी सीखेंगे और बेल्ट के साथ साथ में हम लोग बैक पार्ट में डिज़ाइन भी सीखेंगे। तो बैक पार्ट में हमें जब डिज़ाइन बनाना होता है तब हमें blouse कैसे कट करना होता है, तो आज के इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग मेन फैब्रिक की बाद में कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम लोग अस्तर वाले कपड़े की कटिंग करेंगे। तो मेन फैब्रिक को साइड में रखेंगे और अस्तर वाले कपड़े को इस तरह से ओपन करके पूरा बिछा लेंगे। तो ये हमने डबल फोल्ड में लिया हुआ है, ठीक है। ये हमारा जो ऊपर के साइड रखा हुआ है ये बैक पार्ट है और नीचे की साइड तो वो फ्रंट पार्ट है। अब हम लोग बैक पार्ट को लेंथ नापेंगे। तो आपको जितनी भी blouse की लेंथ रखनी है उसमें से हम एक इंच प्लस करके लेंगे बैक पार्ट को। तो ये मुझे तेरह इंच रखना है पूरा blouse, तो मैंने एक इंच प्लस करके चौदह इंच लिया हुआ है। अब हम फ्रंट पार्ट को एक इंच बैक पार्ट से बड़ा लेंगे। तो इस तरह से ही हमको नीचे जो भी कपड़ा एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर देंगे। अब तो इस तरह से ये हमने अपने blouse की लेंथ ले ली हुई है। अब लेंथ लेने के बाद कपड़े को इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ऐसे हमने फोल्ड किया तो ये हमारा कपड़ा फोर फोल्ड में हो गया। अब हम इसको कपड़े के बंद भाग को अपनी तरफ रखेंगे ऐसे, और रखने के बाद अब हम कपड़े के बंद भाग से ही अपने गले के लिए निशान लगाएंगे। तो ये हम ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और ये निशान लगाने के बाद नीचे की साइड आपको गले का लेंथ लेना है। तो ये लेंथ सिर्फ हम फ्रंट पार्ट वाले के लिए ले रहे हैं, ठीक है। तो फ्रंट पार्ट आप, आपको फ्रंट पार्ट के गला जितना रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस करके इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेना है और नीचे की साइड से इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। ये लाइन ड्रॉ कर लिया और बॉक्स बना लिया। अब हाफ इंच पर इस तरह से गोलाई देंगे, हाफ इंच पर निशान लगाया और यहाँ पे इस तरह से गोलाई दे देंगे। तो ये हमारा गला कंप्लीट हो गया, ठीक है। गले की गोलाई ले लिया। अब हम क्या करेंगे, कपड़े के बंद भाग से ही हम शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो ये हम पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से ये निशान लगाने के बाद नीचे की साइड हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो आर्म होल हम यहाँ पे लेंगे साढ़े छः इंच, साढ़े छः इंच पर यहाँ पर हम निशान लगा लेंगे। तो इस तरह से ये एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे और ये लाइन ड्रॉ करने के बाद इधर साइड हम एक बॉक्स बना लेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे हमको एक बॉक्स बना लेना है। अब ये बॉक्स कंप्लीट करने के बाद क्या करेंगे, अब हम बिल्कुल सेंटर से दो इंच पर निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हम गोलाई देंगे, इसलिए हमने गोलाई के लिए दो इंच पर निशान लगाया, हाफ इंच पर और इस तरह से निशान लगा लेना है। और यहाँ पे हमको दोनों निशानों पे गोलाई दे देना है। तो ये जो हमने हाफ इंच पर कम निशान लगाया ये हम फ्रंट पार्ट में कट करेंगे, दो इंच पर बैक पार्ट में। अब हम क्या करेंगे, गला हम लेंथ में लेंगे, तो इसलिए हमको गले के साइड से हाफ इंच शोल्डर डाउन करना है इस तरह से। तो ये हमने शोल्डर डाउन कर लिया।
अब शोल्डर डाउन करने के बाद अब हम अपने चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो आपका जितना भी चेस्ट है उसका हम चौथा भाग निकाल लेंगे और चौथा भाग का निशान लगाएंगे। और ये निशान लगाने के बाद कपड़े का मार्जिन ले लेंगे, तो दो इंच हम प्लस करके लेंगे। अब इतना लेने के बाद नीचे की साइड हम कमर का निशान लगाएंगे, तो जितनी भी कमर है उसका हम चौथा भाग करेंगे और निशान लगा लेंगे। इस तरह से ये हमने निशान लगाया। अब नीचे से ऊपर तक को इस तरह से लाइन ड्रॉ कर लेंगे दोनों में। तो ये हमने लाइन ड्रॉ किया और ये लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हम क्या करेंगे, बेल्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो बेल्ट के लिए हम पाँच इंच पर यहाँ पर निशान लगाएंगे। इस तरह से हमने पाँच इंच पर निशान लगाया। नीचे की साइड देखो नाप लेंगे तो इधर हमारा साढ़े चार इंच है और इधर साइड हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देंगे, एक इंच कम कर देंगे। और अब ये निशान से ये निशान इस तरह से मिला लेंगे। अब ये निशान मिलाने के बाद ऊपर के साइड से हम यहाँ पे गोलाई देंगे अपने आस्तीन वो बेल्ट की। तो यहाँ पे हम हाफ इंच ऊपर करते हुए और नीचे की साइड से हम गोलाई दे देंगे। इस तरह से हमको बेल्ट में गोलाई देना होता है। तो ये गोलाई देने से हमारे ब्लाउज़ में बहुत अच्छी फिटिंग आती है। इस तरह से ये हमने गोलाई दे दी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, बस पॉइंट का निशान लगाएंगे टक्स लगाने के लिए। तो बिल्कुल सेंटर से हम नीचे की तरफ नौ इंच पर निशान लगाएंगे। अगर ज़्यादा हाइट है तो फिर साढ़े नौ इंच पर, नहीं तो नौ इंच पर, ठीक है। इस तरह से ये निशान लगाने के बाद अब हम लोग डेढ़ इंच इस तरह से छोड़ते हुए वही निशान से टक्स के निशान लगाएंगे। तो चार टक्स लगाएंगे तो तीन टक्स में हमको डेढ़ इंच छोड़ना है इस तरह से। एक हम फिटिंग साइड लगाएंगे तो इधर साइड भी हम डेढ़ इंच ही छोड़ेंगे। तो यहाँ पे भी हम डेढ़ इंच पर निशान लगा लेंगे। डेढ़ इंच छोड़ते हुए इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद अब हम क्या करेंगे, आर्म होल साइड लगाएंगे। तो आर्म होल साइड हम दो इंच छोड़ेंगे। इनमें तीन में हमने डेढ़ इंच छोड़ा और इसमें हमको दो इंच छोड़ना है। तो इस तरह से ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली। अभी इस तरह से ये हमारे चार टक्स कंप्लीट हो गए हैं। अब ये चार टक्स कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो अभी हम गला कट नहीं करेंगे, सिर्फ साइड से कट करेंगे। तो इसको मैं कट कर लेती हूँ और जो हमने हाफ इंच शोल्डर डाउन किया वहाँ तक हम कट कर लेंगे इसको और पूरे कपड़े को अलग मतलब कि निकाल लेंगे, खोल लेंगे। तो इस तरह से खोलने के बाद अब हम लोग बैक पार्ट को निकाल देंगे, ठीक है। अब बैक पार्ट को निकालने के बाद बाकी का जितना बचा है वो कट करेंगे। तो ये जो हमारी बेल्ट है इसको कट करेंगे, गला कट करेंगे। और ये जो हमने हाफ इंच पर कट किया था ये फ्रंट पार्ट में कट करते हैं, डाउन किया था ना अंदर की ओर आर्म होल। तो इस तरह से ये हमने सारी कटिंग कर ली है अपने फ्रंट पार्ट की। अब इतना कट करने के बाद हम क्या करेंगे, ये जो हमने इधर साइड टक्स लगाया है सेम इसी तरह से हम दूसरे साइड भी टक्स लगा लेंगे। तो इस तरह से ये हमने टक्स कंप्लीट कर लिया और सेंटर पर भी हमने लाइन ड्रॉ कर ली है। तो इस तरह से ये हमारे फ्रंट पार्ट की कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम लोग बैक पार्ट लेंगे। तो देखो बैक पार्ट में हमको डिज़ाइन बनाना है, तो बैक पार्ट में अभी जब हम डिज़ाइन बनाएंगे तब इसमें कटिंग करेंगे, बाकी का हम टक्स लगा लेंगे। तो बिल्कुल सेंटर से हमको चार इंच पर इस तरह से निशान लगाना है और ऊपर की तरफ भी हम चार इंच पर निशान लगा लेंगे।
इस तरह से ये हमने निशान लगाया, सेम इसी तरह से दूसरी साइड भी टक्स कंप्लीट कर लेंगे। तो दोनों साइड इस तरह से मैंने टक्स कंप्लीट कर लिया है। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमारा बैक पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब हम जब सिलाई सीखेंगे तब हम उसमें डिज़ाइन बनाएंगे, ठीक है। अब इतना करने के बाद ये जो हमारी आस्तीन बची हुई है ना, जो कपड़ा हमारा साइड से बचा हुआ था तो वहाँ से हम लोग आस्तीन निकाल लेंगे। तो जितनी आपको आस्तीन रखनी है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लीजिएगा। मुझे रखनी है तीन इंच, तो मैं साढ़े तीन इंच पर यहाँ पे एक निशान लगा लूँगी। अब ये निशान से हम नीचे की ओर एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो ये लाइन हम जैसे जितना भी आपका चेस्ट उसका चौथा भाग निकालिएगा और यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। तो जितना चेस्ट है उसका चौथा भाग निकालने के बाद एक इंच आप कम भी कर सकते हो। इस तरह से लाइन ड्रॉ करना है। और ये निशान लगाने के बाद, लाइन ड्रॉ करने के बाद इधर साइड हम एक बॉक्स बना लेंगे। तो यहाँ पे हम लोग ये इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये हमने एक लाइन ड्रॉ कर ली है। अब ये लाइन ड्रॉ करने के बाद क्या करेंगे, आस्तीन में हम सेप देंगे। आस्तीन का सेप देंगे तो हमको आस्तीन डाउन करनी होगी। तो यहाँ पे हम लोग डेढ़ इंच पर निशान लगाएंगे। इस तरह से डेढ़ इंच पर निशान लगाने के बाद ऊपर की तरफ हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब ये हमने लाइन ड्रॉ कर ली है और यहाँ पे आस्तीन का सेप देंगे। तो इस तरह से हमें आस्तीन का सेप देना है, इस आकार का सेप दे देना है। तो ये हमने आस्तीन का सेप दे दिया। अब हम क्या करेंगे, आगे की साइड बॉटम का निशान लगाएंगे, यानी कि अपने आस्तीन का नाप लगाएंगे। तो जितने भी आपका आस्तीन का नाप है यहाँ पे दूसरा भाग कर लीजिएगा, जैसे कि आपने गोलाई पे लिया और यहाँ पे आप कपड़े के मार्जिन के लिए निशान लगा लीजिएगा। तो दो इंच या फिर डेढ़ इंच आप ले सकते हो। इस तरह से लेने के बाद यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमें इस फिटिंग वाली लाइन और मार्जिन वाली लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब इसी तरह से हम इसको कट कर लेंगे पूरे ही आस्तीन को। तो फ्रेंड्स इस तरह से ये हमने कट कर लिया है अपनी आस्तीन को। कट करने के बाद दोनों आस्तीन को इस तरह से ओपन करके रखना है और एक दूसरे के ऊपर इस तरह से रखेंगे, दोनों को बराबर से मिला के रख लेंगे और पूरी ओपन करके ऐसे ही रखेंगे। रखने के बाद हमको एक साइड से हाफ इंच डाउन करना होगा अपनी आस्तीन। तो इस तरह से हाफ इंच पर हमें यहाँ पे निशान लगाना है और ये निशान लगाने के बाद यहाँ पे हम लोग अपने आस्तीन की गोलाई दे देंगे। तो इस तरह से ये हमने निशान लगा लिया और ऐसे ही अब हम इसको कट कर लेंगे। तो ये हमारी आस्तीन पूरी कंप्लीट हो गई है फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ये हमारे आस्तीन की भी कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब हम लोग जो भी कपड़ा बचा हुआ था वहाँ से हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लेंगे। तो इस तरह से जितने भी हमको अस्तर के कपड़े निकालने थे हमने सारे कपड़े निकाल लिया है। फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट और आस्तीन और हुक पट्टी और आई पट्टी इतना और कंप्लीट करने के बाद अब हम लोग मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। तो किस तरह से मेन फैब्रिक की कटिंग करते हैं चलिए देखते हैं।
तो पूरा मेन फैब्रिक को हमको इस तरह से बिछा के रखना है। बिछा के रखने के बाद अपने जो अस्तर वाले कपड़े हमने कट किया था इस तरह से हमको पूरे में एडजस्ट करके रखना है। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हमको साइड से इसको हम रखेंगे, अगर हम थोड़ा हेल्दी लेडीज़ का बना रहे हैं तो फिर हमारे साइड से कपड़ा नहीं बचता है, लेकिन इसमें हमें बच जाएगा। तो तो फ्रेंड्स, ये जो साइड से कपड़ा बचेगा तो हम अपने बैक पार्ट में डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कैसे करते हैं वो देखते हैं। तो इस तरह से जैसे हमने फ्रंट पार्ट रखा और रखने के बाद हाफ इंच हर जगह से छोड़ते हुए इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है। हर जगह से हमें हाफ इंच छोड़ना है और छोड़ते हुए इसी तरह से हमें इसे कट करना है। तो इस तरह से ये हमने फ्रंट पार्ट कट कर लिया है। सेम इसी तरह से अब हम बैक पार्ट भी निकाल लेंगे। तो ये हमने बैक पार्ट भी कट कर लिया है। अब बैक पार्ट कट करने के बाद फ्रेंड्स हम लोग आस्तीन भी निकाल लेंगे। तो इस तरह से हमने आस्तीन की कटिंग भी कर ली है। तो आस्तीन कट करने के बाद अब हमारे जो हमने आई पट्टी और हुक पट्टी कट किया था ना, तो हुक पट्टी तो हमारी ऐसे ही केवल अस्तर का रहेगा और लेकिन आई पट्टी के लिए हमने मेन फैब्रिक भी कट कर लिया है और इस तरह से ये हमने और एक पट्टियाँ भी निकाल ली हैं। तो फ्रेंड्स, और ये हमारी लेस भी आस्तीन में लगाना है। तो इस तरह से ये हमने सारे मेन फैब्रिक और अस्तर वाले कपड़े की कटिंग कर ली है। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। अब हम लोग इसकी डिज़ाइन हम लोग नेक्स्ट वीडियो में सीखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया और जहाँ भी समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे पूछ लेना। अगली वीडियो में मैं आप लोगों को उसको क्लियर कर दूँगी। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। Thank you.